नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। इस वीडियो में हम बच्चे bsc part 2, bsc part 2 ये ug part 2 का previous year का पेपर है बच्चे। previous year का पेपर हम एक बार पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन फिर भी कुछ बच्चे कह रहे हैं कि फिर से डिस्कस करें, अच्छे से एक्सप्लेन करके थे। फिर इससे हम सभी क्वेश्चन को बच्चे दो वीडियोज़ में, दो पार्ट में आएगा वीडियो। पहला ये पहला पार्ट है, अगला पार्ट भी इसके बाद आएगा। उसमें आपको 90 क्वेश्चन बच्चे पूरा हम क्वेश्चन आपको करवा देंगे जो previous year में 2020 में पूछा हुआ था, ठीक है। इसका पूरा पेपर करवा देंगे बच्चे। कुछ करें ना करें, subsidiary के लिए previous year का पेपर कम से कम 2020 का पेपर आप कर जाए। एक ही बार तो subsidiary हुआ है ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में, इसको आपको करके जाना है बच्चे। 60%, 60% एज इट इज़ रिपीट हुआ है 2021 के एग्जाम में, जो bsc part 1 और पार्ट थर्ड का एग्जाम हुआ है उसमें एज इट इज़ 60% क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये बच्चे बोले हैं। तो आप कुछ करें ना करें, कम से कम previous year का 2020 का पेपर को अच्छे से पढ़ के जाएँ बच्चे। हम आपको सभी क्वेश्चन करवाएंगे और कुछ याद भी करवा देंगे, यहीं पर ट्रिक के साथ आपको याद करवा देंगे। और क्विक रिवीजन इसके अलावा भी आप करना चाहते हैं, अगर आप मेहनती बच्चे हैं, कुछ इससे ज़्यादा करना चाहते हैं, तो क्विक रिवीजन जो हमारा सीरीज चल रहा है अभी सभी विषय का, botany, zoology, chemistry, physics, mathematics सभी आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। ओके बच्चे, तो बिना टाइम लैप्स के हुए हम इस पेपर को 2020 के पेपर जो आया हुआ है उसको हम डिस्कस करते हैं। इसमें हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे वाला पार्ट डिस्कस करेंगे। देखिए बच्चे, ये एग्जामिनेशन क्वेश्चन 2020 का है, botany subsidiary या जनरल जिसका भी है, bsc part 2 वाला। आइए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। ध्यान से देखें बच्चे, अंत तक देखें। मैं फिर कहूँगा, कुछ करें न करें, यदि आपके पास टाइम नहीं बचा है तो कुछ करें न करें, कम से कम बी ए पार्ट टू का, पार्ट टू का previous year का क्वेश्चन एक बार देख के जाए। मतलब आप पूरे जो 90 क्वेश्चन आता है वो 90 क्वेश्चन आपको कंठस्थ होना चाहिए, रिपीट होना चाहिए, टंग पर आना चाहिए, फिंगर पे होना चाहिए कि हम उससे अगर क्वेश्चन आ जाता है तो उसको छोड़ के नहीं आने, तो बच्चे आपको पछताना पड़ेगा। आप खुद से कहिएगा एग्जामिनेशन हॉल में कि काश हम देख लेते एक बार, तो एक बार देख लीजिए ना बच्चे, एक बार देख, कम, कम से कम तो इतना करना चाहिए। ज़्यादा तो आप कुछ भी कर सकते हैं बच्चे, जितना मेहनत करें वो कम ही है, लेकिन कम से कम इतना करना चाहिए किसी बच्चे को। ओके, तो आइए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, Linnaeus is credited with introducing. Linnaeus को, लीनियस ने इंट्रोड्यूस किया था किस चीज़ को? लीनियस ने किस चीज़ को इंट्रोड्यूस किया था बच्चे? चारों ऑप्शन को देखें तो द कंसेप्ट ऑफ इनहेरिटेंस, ये तो मेंडल दिया था बच्चे, जेनेटिक्स में अच्छे से पढ़े होंगे, मेंडल का ये कंसेप्ट ऑफ इनहेरिटेंस मेंडल का दिया हुआ है। लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर ये इकोलॉजी का है, यहाँ का है ही नहीं लीनियस का। थ्योरी ऑफ हेरिडिटी जेनेटिक्स का है। लीनियस काम किया था किस पे? बायोनोमियल नोमेनक्लेचर, बच्चा बच्चा जानता है, यदि थोड़ा भी सीरियस है बच्चा बच्चा जानता है कि लीनियस जो है कैरोलस लीनियस बायोनोमियल नोमेनक्लेचर पे काम किया था, तो डी ऑप्शन सही है। थोड़ा बहुत यदि आप समय देंगे एग्जामिनेशन हॉल में भी बच्चे, मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपके आप नहीं देखे हैं, पहले भी कभी नहीं देखे हैं, लेकिन ऑप्शन आप जरूर पढ़ें, चारों ऑप्शन पढ़े बच्चे, आराम से चारों ऑप्शन पढ़े, पर्याप्त समय रहता है, टाइम सफिशिएंट रहेगा, आप बैठे रहेंगे अंत में। उससे बेहतर होगा कि चारों ऑप्शन को अच्छे से पढ़ें, बोल बोल के पढ़े बच्चे, मन में ही बोल बोल के पढ़े, ऐसा बगल वाले बच्चों को डिस्टर्ब ना हो, बोल बोल के पढ़े, आप उसका आंसर पता कर पाइएगा। तीन ऑप्शन को यदि आप रिजेक्ट कर दिए चौथा होगा ही, क्योंकि चार ऑप्शन में दो तीन तो आपको पत, दो तो आपको बिल्कुल पता रहता है कि ये नहीं होगा, और जो दो है उसमें से एक आंसर रहता है, एक को थोड़ा आपको थोड़ा दिमाग पे अपने प्रेशर डालना है, बन जाएगा बच्चे, घबराने वाली बात नहीं है। कोई क्वेश्चन यदि नहीं देखे हैं वो भी आपसे हो जाएगा, बस चारों ऑप्शन पढ़ना है। सेकंड है सिस्टमेटिक्स डील्स विथ, सिस्टमेटिक किससे डील्स करता है? ओके भाई टेक्सोनॉमी चैप्टर से, टेक्सोनॉमी का हम सीरीज भी पूरे बच्चे एक क्विक रिवीजन वाला वीडियो अपलोड किए हुए हैं एंजियोस्पर्म एंड टेक्सोनॉमी से। एंजियोस्पर्म का टेक्सोनॉमी का सारा वीडियो बच्चे हम लगभग पूरा एक पैंतालीस क्वेश्चन से ऊपर का क्वेश्चन है बच्चे, उसमें हम पूरा आपको अपलोड कर चुके हैं, वहाँ देख सकते हैं, ये सभी बताए हैं, लेकिन ये previous year का क्वेश्चन है, इसको आपको ज़रूर देखें। आइडेंटिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म गलत है, क्लासिफिकेशन ऑफ सिस्टमेटिक्स ये नहीं करता है, सिस्टमेटिक्स है the kinds and diversity of all organism, जितना भी डाइवर्सिटी है उसके बारे में बताता है सिस्टमेटिक्स। थर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे, ग्रेजुएशन के लिए, नीट के लिए, और यदि एमएससी एंट्रेंस एग्जामिनेशन किसी भी, किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए आप एमएससी का एंट्रेंस एग्जाम देंगे बच्चे बाहर के लिए, उसके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Alpha taxonomy, beta taxonomy, gamma taxonomy और डेल्टा टेक्सोनॉमी के बारे में पूछता ही पूछता है क्वेश्चन। कुछ पूछे नहीं पूछे, अल्फा टेक्सोनॉमी तो पूछता ही है। यदि आप botany के स्टूडेंट हैं तो अल्फा टेक्सोनॉमी के बारे में आपको आना चाहिए। जैसे कोई जूलॉजी का स्टूडेंट है बच्चे, उनको ब्लड के बारे में पूरी जानकारी होना चाहिए। हार्ट चैम्बर, जो पूरे वर्टिब्रेट में कहाँ कितना हार्ट चैम्बर है, जैसे एम्फीबिया में दो है, रिप्टिलिया में तीन हार्ट चैम्बर है, लेकिन यदि उसी में क्रोकोडाइल है तो चार हार्ट चैम्बर है, एव्स में और मैमल्स में तो चार हार्ट चैम्बर है। ये बच्चे, ये सब बेसिक नॉलेज है, यदि इतना नहीं आता है तो ये सब ग्रेजुएशन करना बेकार है। ओके, जैसे कोई केमिस्ट्री का स्टूडेंट है तो केमिस्ट्री के स्टूडेंट को पीरियडिक टेबल तो बच्चे कम से कम तो आना ही चाहिए। कोई ग्रेजुएशन कर रहा है केमिस्ट्री का और उसको पीरियडिक टेबल का नॉलेज नहीं है कि कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना है, तो ये तो एक मतलब बहुत ही शर्म की बात है। इस बार जो वाइवा हुआ था उस पर भी क्वेश्चन अपलोड किए हुए, बहुत सारे बच्चे को ये कार्बन का एटॉमिक नंबर नहीं आ रहा था, क्योंकि वो बच्चे काम करते हैं, पढ़ाई लिखाई तो छोड़ दिए हैं, तो उसको कहाँ से आएगा, आता भी है तो भूल गया होगा। तो वहाँ जो एग्जाम ले रहे एक्सटर्नल आते हैं वाइवा लेने के लिए, उनको खुद शर्म हुआ कि ये बच्चे क्या पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इनको कभी भविष्य नौकरी हो सकता है, कहेंगे खुद को हम बेरोज़गार हैं। भाई आप में तो टैलेंट है ही नहीं, आप में तो स्किल है ही नहीं, तो आप बेरोज़गार ही रहिएगा ना। जिसके में, जिसमें भी स्किल है, जिसमें भी स्किल है बच्चे, जिसमें जिसने तालीम सीखी है वो ज़रूर सक्सेस है, ये बात ठान लीजिए। बेरोज़गारी कहीं नहीं है, तालीम नहीं है। आप खुद को कॉन्फिडेंट बनाएं, खुद को एकदम नॉलेज से भरपूर करें, आपको ज़रूर मिलेगा। अल्फा टेक्सोनॉमी डील्स विथ तो classical taxonomy, okay, alpha taxonomy deals with classical taxonomy, ध्यान रखिए बच्चे। फिर है classical, classical taxonomy is also termed as, classical taxonomy को और क्या कहा जाता है तो डिस्क्रिप्टिव। क्या बच्चे, डिस्क्रिप्टिव टेक्सोनॉमी हम पहले भी बता चुके हैं, सारे टेक्सोनॉमी पर एक वीडियो बनाए हुए हैं, देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्टिव टेक्सोनॉमी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा बच्चों आपको।
पाँच नंबर है system of classification presented by Hutchinson. Hutchinson के द्वारा जो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया गया था वो कौन था? Phylogenetic system of classification. Hutchinson का, बेंथम हुकर का, कैरोलस लिनियस का, एपीडी कैंडोल का, एग्नर प्रांटिल का, सभी का पूछता है बच्चे। सभी का हम जो फ-, इससे प्रीवियस वीडियो बनाए थे क्विक रिवीजन वाला टेक्सोनॉमी का, उसमें सब बताए हुए हैं, आप देख सकते हैं। थोड़ा और आपको नॉलेज चाहिए तो मान लीजिए कहीं बाहर से क्वेश्चन आएगा तो वो वीडियो देख ले, उससे बाहर नहीं आएगा बच्चे, तो चार वीडियो देख लें आप, मोर देन सफिशिएंट है। सिक्स नंबर है the characteristics inflorescence of Euphorbiaceae. Euphorbiaceae का कैरेक्टरिस्टिक्स इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है बच्चे? आपको इन्फ्लोरेसेंस पता होना चाहिए क्या होता है। सबसे पहले तो, सबसे पहले बच्चे तो इन्फ्लोरेसेंस का मतलब जो टर्मिनोलॉजी है इन्फ्लोरेसेंस, उसका डेफिनेशन पता होना चाहिए। मैक्सिमम बच्चे को तो इन्फ्लोरेसेंस का टर्मिनोलॉजी नहीं पता होगा। तो देखिए इन्फ्लोरेसेंस का मतलब होता है फ्लावर का arrangement, the arrangement of flower on the floral axis. Flower का जो बच्चे, जो फ्लावर आप देखे होंगे फ्लावरिंग प्लांट में जो फ्लावर देखते हैं, उसका अरेंजमेंट किस प्रकार से है फ्लोरल एक्सिस पे, फ्लोरल एक्सिस पे फ्लावर का अरेंजमेंट किस प्रकार से है, उसी को क्या कहते हैं, इन्फ्लोरेसेंस होते कहते हैं। आप जो एलिमेंट में बेसिक पढ़े होंगे, रेसिमोज और साइमोज पढ़ेंगे बच्चे। रेसिमोज एक प्रकार जानते होंगे, रेसिमोज क्या होता है कि जो मेन फ्लावर है, टिप का फ्लावर है, वो हमेशा बढ़ते जाता है, जिसको एक्रोपिटल ऑर्डर करते हैं। और जो साइमोज होता है जिसको बेसिपिटल ऑर्डर करते हैं कि टिप पर एक फ्लावर आ गया, अब जो भी फ्लावर आएगा उसके नीचे आते जाएगा। ओके बच्चे, तो इन्फ्लोरेसेंस का मतलब तो थोड़ा पता होना चाहिए। इन्फ्लोरेसेंस समझ गए। मान लीजिए डेफिनेशन आ जाएगा कि the arrangement of flower on the floral axis is termed है तो इन्फ्लोरेसेंस। आपसे यहाँ पे यूफोरबिएसी का, यूफोरबिएसी फैमिली का इन्फ्लोरेसेंस पूछ रहा है तो साइथियम। क्या होता है बच्चे? साइथियम। ध्यान रखें, यूफोरबिएसी साइथियम। सेवन्थ नंबर है indefinite stamen are characteristics of family. Indefinite stamen, indefinite stamen किस फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है तो मालवेसी। किसका है बच्चे? मालवेसी। मालवेसी फैमिली का जो कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर क्या है तो इनडेफिनिट स्टेमन। फिर है basic taxonomy unit is, everybody knows species is the basic unit of classification. आप पढ़े होंगे कभी ना कभी कि species is the basic unit of classification, तो सी ऑप्शन सही है। Ninth, a system of classification based on all important morphologically character is termed as. A system of classification based on all important morphological character, मतलब क्लासिफिकेशन का वो सिस्टम जो बेस्ड है किस पे, जितना भी मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर है। मॉर्फोलॉजी मतलब क्या है बच्चे, बाहर से आपको जो देखने में मिलता है, बाहर से आप फ्लावर देखते हैं, लीफ देखते हैं, लीफ का अरेंजमेंट किस प्रकार से, जैसे इन्फ्लोरेसेंस आप देख लिए, फाइलोटॉक्सी देख लिए, मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ दीजिए, वेनेशन देख लिए, ये सब क्या है, मॉर्फोलॉजी कैरेक्टर है बच्चे। इस प्रकार को इसको किस क्लासिफिकेशन सिस्टम में रखा गया तो नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। किसमें, natural system of classification was given by Carolus Linnaeus. ये भी इंपॉर्टेंट है, सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे। अगर यदि आप इसको अच्छे से कंठस्थ कर लिए, आगे भी आपको भविष्य में एमएससी एंट्रेंस एग्जाम कभी आप सोचे, प्लीज़ दे बच्चे, हो ना हो दूसरी बात है, आप सोचे दें, क्योंकि यदि मान लीजिए हो गया, आप हल्का फुल्का तैयारी करके यदि आपका हो गया तो बल्ले बल्ले हो जाएगा बच्चे। किसी बाहर में आप या आप बढ़ने जाएंगे, रूम रेंट बहुत ज़्यादा लगता है। पहली बात तो रूम रेंट इतना ज़्यादा लगता है कि आप बियर नहीं कर पाएंगे। दिल्ली का रूम रेंट जानते हैं आप, बहुत ज़्यादा है बच्चे, दस हज़ार से नीचे है ही नहीं। अब वही आपको कोई यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो गया, मान लीजिए डी यू में एडमिशन हो गया, रूम रेंट तो फ्री हो जाएगा बच्चे, पढ़ाई बहुत कम खर्चा होता है, जितना आपको यहाँ हो रहा है कुल मिला के उससे कम ही खर्चा होगा। तो एमएससी का एंट्रेंस एग्जाम ज़रूर दें, आप हमारे चैनल पर जुड़े रहें। कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको एमएससी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए के कोई भी, कोई भी आप सब्जेक्ट हो आपका, उससे नहीं फ़र्क पड़ता है, आप ज़रूर हमें कमेंट करें या हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं बच्चे, हम आपका हेल्प करेंगे। ओके, फिलहाल आगे देखते हैं। Modern classification is based on, modern classification किस पे बेस्ड है तो phylogeny. Modern classification based on phylogeny, C option सही है। नेक्स्ट देखते हैं eleventh number, the living tissue that provide support to the growing parts of the plant. Living tissue पूछा है बच्चे, लिविंग ध्यान रखे, यही नॉन लिविंग पूछ देता तो आंसर गलत होता। लिविंग टिश्यू है जो कि प्लांट को सपोर्ट करता है, कॉलेनकाइमा। कौन है बच्चे? कॉलेनकाइमा। पैरेन्काइमा सपोर्टिव टिश्यू नहीं है, पैरेन्काइमा सपोर्टिव टिश्यू नहीं है, ध्यान रखिए बच्चे, पैरेन्काइमा सपोर्टिव टिश्यू नहीं है। हाँ, स्क्लेरेन्काइमा है और कॉलेनकाइमा है, लेकिन स्क्लेरेन्काइमा क्या है? डेड है। स्क्लेरेन्काइमा क्या है बच्चे? डेड है। कॉलेनकाइमा लिविंग है। ओके, तो बी ऑप्शन सही है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मतलब कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, कोई बच्चे इसको जल्दी पढ़ लेते तो हो सकता है। अगर पहला ही ऑप्शन स्क्लेरेन्काइमा दिया हुआ है, मैकेनिकल सपोर्ट देख लिया, वो सपोर्ट देख लिया तो स्क्लेरेन्काइमा वही टिक मारेगा, लेकिन नहीं बच्चे आपको चारों ऑप्शन पढ़ना है और समय पर्याप्त रहता है, धीरे धीरे पढ़ें, धीरे पढ़िएगा, आप जैसे क्वेश्चन एंड कीजिएगा आपको आंसर अपने आप मन में आ जाएगा, फिर आप ऑप्शन पढ़ लें बच्चे। ट्वेल्थ है, major part of wood of old dicot stem is fitted filled with tannins, resins and gums is called. देखिए major part of wood, wood का जो बड़ा पार्ट होता है जो ओल्ड डाइकोट स्टेम में है वो करा है फिल्ड है, भरा हुआ है किससे? टेनिन से, रेजिन से, गम से, उसको क्या कहते हैं बच्चे? हार्टवुड। क्या कहते हैं? हार्टवुड। हार्टवुड और सैपवुड के बारे में पढ़े होंगे बच्चे। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी, जो भी ओल्ड ट्रीज होता है उसका जो सेकेंडरी जाइलम को जो बड़ा पार्ट है बच्चे, वो क्या होता है कलर में उसका डार्क ब्राउन कलर होता है। क्यों? क्योंकि उसमें डिपोजिशन होता है ऑर्गेनिक कंपाउंड है। डिपोजिशन जो ऑर्गेनिक कंपाउंड का डिपोजिशन होता है, जैसे हो गया टेनिन हो गया, रेजिन हो गया, ऑयल हो गया, गम हो गया, कुछ एरोमेटिक सब्सटेंस होता है बच्चे, कुछ एसेंशियल ऑयल भी होता है उसके इनर मोस्ट स्टेम में, ठीक है। ये सब उसको क्या पता बता बनाता है, हार्ड बनाता है, ड्यूरेबल। एक तो हार्ड बनाया, मजबूत बनाया, ड्यूरेबल मतलब ही मजबूत होता है, और रेसिस्टेंट टू रेसिस्टेंस, ताकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक बैक्टीरिया वगैरह उस पर अटैक ना कर पाए। जब भी आप अपने घर का मान लीजिए दरवाज़ा बनवाइएगा बच्चे, घर का दरवाज़ा या खिड़की बनवाइएगा, तो लोग प्रेफर करते हैं सागवान या शीशम। क्यों? क्योंकि इसका जो लकड़ी होता है बहुत ही मजबूत होता है बच्चे, इस पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी अटैक नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो है टेनिन, रेजिन, ऑयल, गम का क्या होता है डिपोजिशन होता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसमें बैक्टीरिया वगैरह भी अटैक नहीं कर सकता है और लंबे समय तक टिकता है। इसलिए लोग घर में शीशम का दरवाज़ा लगाना प्रेफर करते हैं।
तो हार्टवुड है। दूसरा होता है बच्चे सैपवुड, वो लूज होता है, वो वाटर कंडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the major function of sieve tube in plant is. Sieve tube का मेजर फंक्शन क्या है? जाइलम और फ्लोएम पढ़ेंगे बच्चे। जाइलम, जाइलम नाम ही है जाइलम, जल, जल का कंडक्शन करता है जाइलम और फूड का कंडक्शन करता है फ्लोएम। ओके, तो translocation of organic solute, organic solute क्या मतलब? फूड बच्चे, ऑर्गेनिक सॉल्यूट का मतलब फूड। वैसे ही चारों ऑप्शन यदि आप पढ़ के देखें आपको आंसर अपने आप पता चल जाएगा। जाइलम फ्लोएम के बारे में यदि आप जानते हैं, जाइलम मतलब जल, ये ट्रिक है, जाइलम मतलब जल, फ्लोएम मतलब फूड। तो देखिए mechanical support, xylem phloem mechanical support काम ही नहीं है, बी ऑप्शन को रखें अभी रिजर्व। सी देखिए ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर, वाटर का ट्रांसलोकेशन कौन करता है बच्चे? जाइलम करता है। यहाँ सीव ट्यूब के बारे में पूछ रहा है, सीव ट्यूब फ्लेम का पार्ट है। स्टोरेज ऑफ फूड ये नहीं बच्चे, तो सीव ट्यूब का मेन काम क्या है? तो translocation of organic solute, B option सही है। चौदह नंबर देखिए, fourteen number, the waxy substance associated with the wall of the cork cell is. Waxy substance, waxy मतलब वैक्स मोम जैसा सब्सटेंस जो एसोसिएट रहता है कॉर्क सेल में। कॉर्क सेल, कॉर्क जानते हैं ना बच्चे, वो जो ऊपर का छाल होता है उसको कॉर्क भी कहते हैं। वो कौन सा, किसका डिपोजिशन होता है? तो सुबेरिन का डिपोजिशन। किसका? कॉर्क में सुबेरिन का डिपोजिशन होता है, लिग्निन का नहीं होता बच्चे। किसका? सुबेरिन का। लिग्निन का डिपोजिशन कहाँ होता है? स्क्लेरनकाइमा में। स्क्लेरनकाइमा जो मजबूत है उसमें किस प्रकार का डिपोजिशन है? तो लिग्निन, वहाँ जो केमिकल है लिग्निन। लेकिन कॉर्क में सुबेरिन का डिपोजिशन है, इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजन होता है। और देखिए पहला ही ऑप्शन दिया है आपको गलती करवाने का, यदि आप धरफरी में करेंगे तो लिग्निन टिक मारेंगे बच्चे, लेकिन चारों ऑप्शन यदि आप पढ़ के मारेंगे तो आप हमेशा सही जवाब देंगे। तो धीरे से चारों ऑप्शन पढ़ के जवाब देना है। Fifteen number, lateral roots originate in. Lateral roots कहाँ से ओरिजिनेट करता है? तो पेरीसाइकिल। सब बेसिक बेसिक क्वेश्चन है एलेवेंथ के एनसीईआरटी। यदि एलेवेंथ का एनसीईआरटी और ट्वेल्थ का एनसीईआरटी आपने अच्छे से पढ़ लिया है तो बच्चे समझिए कि सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट एग्जाम आप चाहे नीट का हो, ग्रेजुएशन का हो या एमएससी का हो, नीट ग्रेजुएशन एमएससी सभी का सेवेंटी परसेंट syllabus आपका कवर्ड है। यदि एलेवेंथ का एनसीईआरटी और ट्वेल्थ का एनसीईआरटी आपको अच्छे से पढ़ा हुआ है बच्चे, अच्छे से उसका जानकारी है, तो नीट ग्रेजुएशन या एमएससी हो, कहीं भी आप सेवेंटी परसेंट syllabus तो एज इट इज़ मतलब उसका कवर है आपका, तैयार है बच्चे, कहीं आपको दिक्कत नहीं होगा। मेन फोकस कहाँ करना है? एलेवेंथ ट्वेल्थ के एनसीईआरटी पर। ओके बच्चे, तो कुछ बच्चे तो हमें अभी, अभी कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि उसको एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का एनसीईआरटी पढ़ना है। देखते हैं ज़्यादा बच्चा और होगा तो हम उसको लाइव पढ़ाएंगे बच्चे, लाइव। तो आपको यदि किसी बच्चे को एलेवेंथ ट्वेल्थ का एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ना है, नॉलेज लेना है, तो बच्चे हम हिंदी में सभी को अच्छे से पढ़ाएंगे। आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ओके बच्चे, नेक्स्ट है the apical meristem of the root is found in. The apical meristem, root में एपिकल मेरिस्टेम कहाँ मिलता है? तो सभी जगह, टैप रूट में भी मिलता है, रेडिकल्स में भी मिलता है, एडवेंटिशियस रूट में भी मिलता है। एपिकल मेरिस्टेम मतलब जो ऊपर में, तो ऑल ऑफ द अबव।
Seventeen number, which meristem helps in increasing the girth of the plant. Girth का मतलब होता है डायमीटर। प्लांट जो देखते हैं बच्चे, पीपल का पौधा कभी देखे होंगे, बरगद का पौधा देखे होंगे, शीशम का भी कोई कोई पौधा बहुत मोटा होता है, तो उसका गर्थ बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो कौन सा मेरिस्टेम बढ़ाने में मदद करता है? तो लेटरल मेरिस्टेम। कौन? लेटरल मेरिस्टेम। ध्यान रखिए, देखिए एपिकल मेरिस्टेम तो टिप ऑफ द रूट और shoot tip, shoot tip root tip पर होता है, ठीक है। इंटरकैलरी मेरिस्टेम कहाँ होता है? इंटरनोड, जहाँ होता है इंटरनोड बच्चे एपिकल बड होता है, वहाँ इंटरकैलरी मेरिस्टेम होता है। लेटरल मेरिस्टेम जो है गर्थ बढ़ाने में, डायमीटर बढ़ाने में रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट देखते हैं, function of photosynthesis is taken by green shoot in. देखिए green shoot, green shoot, shoot photosynthesis का काम कर रहा है। आप पढ़े होंगे कि लीफ फोटोसिंथेसिस का काम करता है। फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कहाँ होता है? लीफ में, क्योंकि वहीं क्लोरोफिल होता है। ओके बच्चे, लेकिन यहाँ ग्रीन सूट फोटोसिंथेसिस का काम कर रहा है, वो किस में होता है? वो होता है जीरोफिटिक प्लांट बच्चे। वो किस में होता है? जीरोफिटिक प्लांट। यदि आप अच्छे से पढ़े होंगे फिलोड फाइलोक्लोडेड के बारे में, वो यही है। फिलोड फाइलोक्लोडेड के बारे में यदि आप कभी पढ़े हैं, वो क्या है? यही है। ओपोन्सिया कैक्टस के बारे में कभी पढ़े हैं बच्चे? उसका क्या होता है? फोटोसिंथेसिस में मदद करता है। सूट, कभी कैक्टस का पौधा देखे हैं, उसमें लीफ तो होता नहीं है, लीफ मॉडिफाइड हो गया रहता है किसमें? थॉर्न में, ताकि वाटर का लॉस कम हो। ये भी क्वेश्चन है, क्वेश्चन है बच्चे, सभी क्वेश्चन बोल रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है कि जो कैक्टस होता है उसका जो लीफ किसमें मॉडिफिकेशन हो गया है? थॉर्न में, ताकि वाटर का जो स्कारसिटी होता है, वाटर लॉस कम हो। तो फिर फोटोसिंथेसिस कहाँ से वो करता है? तो वही जो उसका ग्रीन सूट है, उसका जो पूरा बॉडी है ग्रीन सूट, वहीं से फोटोसिंथेसिस करता है। तो ये कहाँ होता है? तो जीरोफिटिक प्लांट में। जीरोफिटिक मतलब जहाँ पानी की कमी है बच्चे, जहाँ पानी की कमी है वहाँ ग्रीन सूट ही फोटोसिंथेसिस का काम करता है, जिसको फिल्लोड कहते हैं। को नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोफाइट्स मतलब पानी में, पानी में तो पानी में तो पानी की कमी है ही नहीं। नेक्स्ट देखते हैं बच्चे nineteenth number, xerophytes have leaves which are reduced और मॉडिफाइड इनटू। अभी पहले हम ऊपर में अच्छे से चर्चा की है कि जीरोफाइट के पास लीव्स तो होता है लेकिन रिड्यूस हो गया है, वो लीव्स रिड्यूस हो गया है और मॉडिफाइड हो गया किसमें बच्चे? स्पाइन में, स्पाइन या थॉर्न में, कांटा में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चे, फिल्लोड। देखिए फिल्लोड इंपॉर्टेंट लिख दिया है, phyllode is leaf modification meant for photosynthesis adaptation in. Phyllode एक लीफ मॉडिफिकेशन है, लीफ का मॉडिफिकेशन है जो कि फोटोसिंथेसिस करता है किस में? तो जीरोफाइट में। देखिए बच्चे फिल्लोड क्या होता है? ऑस्ट्रेलियन अकासिया एक प्लांट है, एक प्लांट है ऑस्ट्रेलियन अकासिया, उसका क्या होता है? लीव्स होता है स्मॉल, लीव्स होता है स्मॉल तो फोटोसिंथेसिस अच्छे से हो हो नहीं पाएगा। लीव्स स्मॉल होता है और शॉर्ट लीव्ड मतलब जल्द ही मर जाता है, डेड हो जाता है। तो उसमें क्या होता है, पेट्योल, उसका जो पेट्योल होता है उस प्लांट का पेट्योल ही बढ़ हो बढ़ जाता है और वही पेट्योल एक्सपांड करके ग्रीन हो जाता है। ग्रीन, ग्रीन खुद को ग्रीन बना लेता है। जैसे ग्रीन बन गया मतलब उसमें क्लोरोफिल आ गया, तो क्लोरोफिल आ गया तो उसमें फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया हो पाएगी, तो उसी को कहते हैं फिल्लोड। क्या कहते हैं बच्चे? फिल्लोड।
ये लीफ का मॉडिफिकेशन लिख दें यहाँ पर, फिलोड लीफ का मॉडिफिकेशन है। एक होता है क्लैडोड, क्लैडोड में होता है बच्चे इंटरनोड, एक और दो इंटरनोड क्या हो जाता है, फ्लेसी हो जाता है और फोटोसिंथेसाइज करने लगता है। ये वन और two internode become fleshy. Cladode क्या है, वन और two internode become fleshy and photosynthesize, उसको क्या कहते हैं बच्चे, क्लैडोड। और एक होता है फाइलोक्लेडेड, ये सब एनसीईआरटी में लिखा हुआ है बच्चे, मैं अपने नॉलेज से बोल रहा हूँ, सब एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। फाइलोक्लेडेड बच्चे होता है स्टेम का मॉडिफिकेशन, जो यूफोरबिया पढ़े होंगे कभी, ओपोन्सिया पढ़े होंगे बच्चे, वो फाइलोक्लेडेड होता है, स्टेम का मॉडिफिकेशन। ध्यान रखिए, फिलोड लीफ का मॉडिफिकेशन है और फाइलोक्लेडेड स्टेम का मॉडिफिकेशन है। तो जीरोफिटिक रीजन में होता है जहाँ पानी की कमी हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है which are external protective tissue of the plant. Plant का एक्सटर्नल प्रोटेक्टिव टिश्यू कौन है बच्चे? तो प्लांट में सबसे बाहर क्या आता है, एपिडर्मिस। हमारा भी क्या है, सबसे स्किन जो है बच्चे वो क्या है, रिपोर्ट एक प्रकार से प्रोटेक्टिव टिश्यू ही है। तो एपिडर्मिस और कॉर्क, एपिडर्मिस और कॉर्क जो है उसका प्रोटेक्टिव टिश्यू है। नेक्स्ट है Casparian strip are found in. Casparian strip कहाँ मिलता है? तो एंडोडर्मिस। सभी एलेवेंथ के एनसीईआरटी से बच्चे, एलेवेंथ के एनसीईआरटी यदि आप अच्छे से एनाटॉमी और उसका मॉर्फोलॉजी पढ़ लिए हैं तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपका बन जाएगा। तो endodermis, Casparian strips are found in endodermis. आइए नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है एलेवेंथ और ट्वेल्थ का एनसीईआरटी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि इसका नॉलेज है आपको तो मैं फिर बोल रहा हूँ, NEET graduation MSc, NEET graduation MSc हो, नीट यूजी एमएससी हो, आप नीट बीएससी एमएससी जिसको कहिए, seventy percent syllabus, seventy percent syllabus आप आसानी से उसको कर पाइएगा। और थर्टी परसेंट के लिए आपको बस जुड़ा रहना पड़ेगा, आसान से हो जाएगा बच्चे, बहुत आसान है, करके तो देखें। ट्वेंटी थ्री है the age of tree can be determined by. Tree का एज को किस प्रकार से डिटरमाइंड करते हैं, ये भी एलेवेंथ के एनसीईआरटी से है। तो उसका क्या होता है, एनुअल रिंग, जो भी एनुअल रिंग है, चाहे वो एक स्प्रिंग पढ़े होंगे, स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड बचे, स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड यही जो बार बार बनता है वो उसके एनुअल अर्ली वुड और लेट वुड के बारे में पढ़ेंगे बच्चे, वही उसको मतलब उसी से ट्री का जो एज डिटरमाइंड किया जाए, जिसको डेंड्रोक्रोनोलॉजी भी कहते हैं। Counting the number of annual ring, प्रत्येक साल जितना भी उसमें रिंग बनता है एनुअल रिंग, अर्ली वुड और लेट वुड, स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड जिसको बोलते हैं बच्चे, उसी से उसका एज डिसाइड किया जाता है। Which plant belong to family Cruciferae, Cruciferae से कौन सा प्लांट बिलोंग करता है? बहुत ही आसान है, मस्टर्ड। मस्टर्ड क्रूसीफेरी फैमिली का एग्जाम्पल है, ऑप्शन ए सही है। Twenty five number, fibre associated with phloem, phloem से कौन सा फाइबर एसोसिएटेड है? तो bast fibre. Fibre associated with phloem और बास्ट फाइबर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, bast fibre. Twenty six, in angiosperm xylem is made up of. Angiosperm में जाइलम किसका बना होता है? तो बच्चे देखिए जाइलम में है ट्रेकिड भी है, फाइबर भी है, ट्रेकिड है, वेसल्स भी है, वेसल्स है, फाइबर भी है। जाइलम कंसिस्ट ऑफ फोर चीज, ट्रेकिड है, वेसल्स है, फाइबर है। ओके, ट्रेकिड, वेसल्स, फाइबर याद रखें बच्चे, तो ऑल ऑफ द अबव। एंजियोस्पर्म का जो जाइलम है सभी से बना होता है। आपसे फिल्म के बारे में पूछ सकते हैं, तो फिल्म में कौन कौन बच्चे हैं? सीव ट्यूब है, कंपेनियन सेल है, ध्यान रखिए सीव ट्यूब, कंपेनियन सेल और फाइबर भी है, वहाँ भी, वहाँ भी फाइबर है। 27 which of the following has perforated cell wall, किसके पास परफोरेटेड सेल वॉल होता है? तो एक लाइन है बच्चे, हम लोग जब तैयारी करते थे उस समय कहा है कि ट्रेकिड है पीटेड इनवॉल और ऑल अदर है परफोरेटेड। जो ट्रेकिड होता है उसमें पीटेड, उसका जो पीटेड एंड वॉल होता है और उसके बाद सभी के पास क्या होता है परफोरेटेड, वेसल्स के पास परफोरेटेड सेल वॉल है। ओके, 27 का ए सही है। Double fertilization characteristics of 28 number है, डबल फर्टिलाइजेशन किसका कैरेक्टरिस्टिक्स है? तो एंजियोस्पर्म का। Double fertilization is characteristics of angiosperm, 28 का भी सही है, आसान क्वेश्चन था वो। इन एंजियोस्पर्म एंडोस्पर्म इज, एंजियोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है कितना होता है बच्चे? ट्रिप्लॉइड होता है। क्या होता है? ट्रिप्लॉइड होता है। एंजियोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है वो ट्रिप्लॉइड होता है, थ्री एन, एंडोस्पर्म थ्री एन होता है। ओके, ध्यान रखें। जब आप एंजियोस्पर्म फ्लावरिंग प्लांट पढ़ेंगे वहाँ पर आप डबल फर्टिलाइजेशन पढ़ेंगे बच्चे, तो जो मेल गैमेट होता है, एक मेल गैमेट किससे मिलता है? एक सेल से, ठीक है। दूसरा जो मेल गैमेट होता है वो फ्यूज करता है किससे बच्चे? दूसरा जो मेल गैमेट होता है वो जाता है सेंट्रल सेल के पास और पोलर न्यूक्लियाई, पोलर न्यूक्लियाई दो सेल होता है उससे फ्यूज करता है और टू पोलर न्यूक्लियाई और एक मेल गैमेट, तो थ्री एन बन जाता है बच्चे, उसी को एंडोस्पर्म बोलते हैं, ठीक है। यदि आपको पढ़ना है एलेवन ट्वेल्थ का एनसीईआरटी तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें, हम पढ़ाएँगे सभी को हिंदी में अच्छे से बच्चे। अभी तो थोड़ा बहुत ऑब्जेक्टिव डिस्कस कर रहे हैं तो हल्का हल्का बता देते हैं। In angiosperm the free nuclear division takes place during, angiosperm में फ्री न्यूक्लियर डिवीजन कब होता है? तो होता है एंडोस्पर्म फॉर्मेशन के समय। जब एंडोस्पर्म फॉर्मेशन होना रहता है तो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है। थर्टी फर्स्ट है monosporic eight nucleated female gametophyte is found in, monosporic eight nucleated, monosporic eight nucleated किसमें मिलता है? तो पोलीगोनम में। किसमें? पोलीगोनम। इंपॉर्टेंट है बच्चे, पूछा जाता है बार बार एमएससी में भी। An embryo develop from a cell of an embryo sac other than egg, करा है कोई embryo develop from a cell of an embryo sac other than egg, egg के अलावा एम्ब्रायो सैक के दूसरे सेल से डेवलप होता है उसको क्या कहते हैं? Apogamy. Apogamy, apospermy, apospory, parthenogenesis, parthenocarpy को हम अच्छे से प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के बच्चे देख लें। फिर है amphimixis in plant means development, amphimixis का क्या मतलब होता है? From fusion of two gamete, दो, दो गैमिट के फ्यूजन से जो बनता है उसको क्या कहते हैं? Amphimixis. 34 one of the following shows one called Spencer, इसमें से कौन है जो स्पेंसर शो करता है? तो वीट, वीट जो है स्पेंसर शो करता है। एम्ब्रियोलॉजी से क्वेश्चन आपका एंजियोस्पर्म से।
थर्टी फाइव नंबर देखते हैं, fertilization is the process of. Fertilization क्या है तो फर्टिलाइजेशन मतलब होता है fusion of one male gamete with egg. Male gamete का एग के साथ फ्यूजन ही फर्टिलाइजेशन कहलाता है। बी ऑप्शन सही है। Thirty six, in flowering plant meiosis occur at the time of. Flowering plant में मियोसिस कब होता है तो जर्मिनेशन ऑफ सीड, सीड के जर्मिनेशन के समय मियोसिस होता है। Next, double fertilization was discovered by. Double fertilization के डिस्कवरी किसने किया था तो Noaschin. Double fertilization was discovered by Noaschin, scientist का नाम इंपॉर्टेंट है। Flower with both androecium and gynoecium are called. जो फ्लावर में एंड्रोसियम गाइनोसियम दोनों होता है उसको क्या कहते हैं? बाइसेक्सुअल फ्लावर, आसान है। The transfer of pollen from anther to stigma. Flower pollen का ट्रांसफर एंथर से स्टिग्मा क्या कहलाता है बच्चे? बच्चा बच्चा जानता है, बचपन से पढ़ते आते हैं, पोलिनेशन, उसको क्या कहते हैं? Pollination. Forty number, the fusion of female reproductive nucleus with the male reproductive nucleus is known as. Fusion of male female reproductive nucleus का मेल रिप्रोडक्टिव न्यूक्लियस से के साथ फ्यूजन को क्या कहलाता है? फर्टिलाइजेशन। यही तो है फर्टिलाइजेशन, मेल गैमेट का फीमेल गैमेट के साथ फ्यूजन होना। और गैमेट के अंदर ही क्या होता है? न्यूक्लियस होता है। Forty one number, the process of formation of seeds without fertilization in flowering plant is known as. The process of formation of seeds without fertilization, बिना फर्टिलाइजेशन का सीड, सीड का फॉर्मेशन होना क्या कहलाता है? Apomixis. Forty two, functional megaspore in angiosperm develop into. Functional megaspore किसमें डेवलप होता है? एम्ब्रियोसेक में। नीट में भी ये क्वेश्चन पूछा है, नीट 2017 में, आप उल्टा के देख लें क्वेश्चन 2017 में पूछा हुआ है कि फंक्शनल मेगास्पोर जो होता है एंजियोस्पर्म में वो किसमें डेवलप होता है तो एम्ब्रियोसेक में। Forty three number, which of the following fruit is produced by parthenocarpy. आसान है, कहीं ना कहीं पढ़े होंगे आप, यदि आप ट्यूशन या कभी कॉलेज गए हो, स्कूल गए हैं, इलेवन ट्वेल्थ का एनसीईआरटी पढ़े हैं तो बच्चे वहाँ बताया जाता है कि प्लांट कि बनाना है पार्थेनोकार्पी से प्रोड्यूस होता है। बना जो बनाना जो प्लांट फ्रूट है वो पार्थेनोकार्पी, सीडलेस फ्रूट जिसको कहते हैं। Forty four, the other name of gynoecium. Gynoecium का दूसरा नेम क्या है तो पिस्टिल। गाइनोसियम का दूसरा नाम क्या है बच्चे? पिस्टिल, ऑप्शन ए सही है। Forty five, male gametophyte of angiosperm is. Angiosperm का मेल गैमेटोफाइट क्या है तो microspore. Male gametophyte of angiosperm is microspore. Okay बच्चे, इस वीडियो में हम फोर्टी फाइव तक रखे हैं। अब प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। ओके, और हमारा और जो प्रीवियस वीडियो हम अपलोड किए हुए हैं वो बच्चे यदि आप देखना चाहते हैं तो उसका हम प्रोसेस बताते हैं, आप कैसे देख सकते हैं। किसी बच्चे को दिक्कत हो अगर देखने में तो हम आपको बताते हैं। अब बच्चे यूट्यूब पर जाएं तो आप यूट्यूब पर जाएं, Educational Gallery लिखें, जैसे ही हमारा चैनल आ जाएगा वो विक्टोरिया मेमोरियल का फ़ोटो होगा बच्चे, विक्टोरिया मेमोरियल का फ़ोटो वाला ही मेरा चैनल है। और उस पर जाके आप जैसे क्लिक करेंगे अब वीडियोज़ आएगा, आगे आएगा चार पांच ऑप्शन आएगा, अबाउट आएगा, वीडियोज़ आएगा, तो वीडियोज़ पर जाएं और सीक्वेंस से सारा वीडियो दिया होगा बच्चे, उस सीक्वेंस से सारा वीडियो आप देख लें और कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं हमें। इसके अलावा आप बताए थे आपको कि नीट का, यदि नीट के लिए इलेवन ट्वेल्थ का एनसीईआरटी आप पढ़ना चाहते हैं हमसे तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें बच्चे। कोई स्टडी मटेरियल नहीं आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से रिलेटेड तो हम वो वो भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। आप हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। ओके बच्चे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बहुत सारे बच्चे अभी भी वीडियो देख लेते लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए बच्चे देख लें। यदि कहीं से क्वेश्चन अवेलेबल होता है इस बार एग्जाम में, पिछले बार हुआ था क्वेश्चन आउट हुआ था, अगर इस बार भी कहीं से होता है तो हम आपको बच्चे जरूर प्रोवाइड कराएंगे। तो प्लीज़ जुड़े रहे हमारे चैनल से। धन्यवाद दोस्तों। जो बच्चे पहले से सब्सक्राइब किए हुए हमारे चैनल को, उसको बहुत बहुत धन्यवाद बच्चे। ऐसे ही हमारे वीडियो देखते रहें, कमेंट करते हैं बच्चे, अपना फीडबैक देते रहें, ताकि हमको एक प्रकार से मोटिवेशन मिलता रहे, हम अपना काम किस किस प्रकार से कर रहे हैं, कहीं कोई मिस्टेक्स तो नहीं हो पा रहा है। ओके बच्चे, धन्यवाद दोस्तों।